चक दे ओ चक दे इंडिया। ये गाना सुनकर जितनी खुशी होती है उतनी ही खुशी होगी इस खबर को सुनने के बाद। इंडिया ने सचमुच में चक दिया और साउथ अफ्रीका को धूल चटा दिया, वो भी बुरी तरीके से। मैं आपको बता दूं, साउथ अफ्रीका को धूल चटाई प्लस में WORLD RECORD बनाया और उन इक्यानवे साल का WORLD RECORD तोड़ के अपना नाम उस सूची में सबसे ऊपर दर्ज कर लिया है। इंडिया इकलौती दुनिया की ऐसी टीम बन गई है जिसने TEST MATCH को सबसे कम बॉलों में ख़त्म कर दिया है। मैं आपको बता दूं, पहले ये WORLD RECORD बना था 1932 में, जो कि India Australia versus South Africa के बीच में एक मैच हुआ था, जो कि 656 बॉलों में मात्र ख़त्म हो गया था। लेकिन आज जो दूसरा TEST MATCH साउथ अफ्रीका और इंडिया के बीच खेला गया वो केवल 642 बॉलों में ख़त्म हो गया और WORLD RECORD में सबसे ऊपर नाम इंडिया का आ गया है। इसी खुशी की खबर के साथ मैं शुरुआत करता हूं, और भी बहुत सारी खबर है इस मैच को लेकर, तो कर, करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। मैं आपके साथ BILAL AKHTAR। चलिए देखते हैं क्या क्या हुआ इस दूसरे साउथ अफ्रीका और इंडिया के TEST MATCH में। पहले साउथ अफ्रीका ने जीतकर टॉस जीता, फिर बल्लेबाजी का फैसला किया, लेकिन बल्लेबाजी का फैसला कप्तान ने तो कर लिया पर टीम ये फैसला नहीं कर पाई। पिच पर आकर टीम केवल 55 रनों पर ढेर हो गई और सिराज ने अपना मियां मैजिक दिखाया और 6 विकेट झट से झटक लिए। सिराज को शायद फिर से लगा कि टीम श्रीलंका मेरे सामने, क्योंकि 2023 में जो सिराज ने दो दफ़ा श्रीलंका के साथ किया था वो आज साउथ अफ्रीका के साथ कर दिखाया। और श्रीलंका वो श्रीलंका को जैसे 55 और 50 पे आउट किया था, ऐसे ही आज साउथ अफ्रीका को भी TEST MATCH में 55 रन पे आउट किया। और फिर जब इंडिया बैटिंग करने उतरी, इंडिया बैटिंग करने उतरी, इंडिया के कुछ बल्लेबाजों ने अच्छी बैटिंग की, लेकिन कुछ बल्लेबाज कोलैप्स कर गए। और मैं कहूँ जो लो एंड ऑर्डर था वो तो बिल्कुल कोलैप्स कर गया, क्योंकि इंडिया के एक सौ तिरपन रन पे 4 विकेट थे और इंडिया एक सौ तिरपन रन पर ही ऑल आउट हो गई। ये भी एक दुख की खबर थी। एक इंडियन फैन जो कि इंडिया का क्रिकेट फैन है वो देखेगा तो खबर तो ये भी दुख की थी कि एक सौ तिरपन रन पे ही बिल्कुल 4 विकेट थे और फिर एक सौ तिरपन रन पे इंडिया ऑल आउट हो गई। जब दूसरी पारी में साउथ अफ्रीका खेलने उतरी तो सिराज तो लय पकड़ नहीं पाए, लेकिन साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज भी लय नहीं पकड़ पाए और बुमराह ने उन्हें गुमराह कर दिया पूरी तरीके से। दूसरी पारी में बुमराह ने 6 विकेट लिए और साउथ अफ्रीका को एक सौ छिहत्तर रन पर रोक। अब इंडिया को टारगेट मिला 79 रन का और इंडिया के बल्लेबाज इस टारगेट को बहुत जल्दी अचीव करने के लिए तैयार थे, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके दिमाग में भी था कि हम एक WORLD RECORD बना सकते हैं। फिर ओपनिंग में उतरते हैं यशस्वी जायसवाल और रोहित शर्मा। यशस्वी जायसवाल ने धमाकेदार शुरुआत करी अपने अंदाज में। TEST MATCH में 23 बॉलों में 28 रन बनाए। हालांकि ज़्यादा रन नहीं बना पाए, ज़्यादा रन की ज़रूरत भी नहीं थी, उन्होंने जो रोल दिया गया था उन्होंने बखूबी निभाया और 23 बॉलों में 28 रन की धमाकेदार पारी खेल के वो चले। लेकिन रोहित शर्मा अपने अंदाज के विपरीत थोड़ा स्लो खेले। उस रोहित शर्मा तो एक तरफ से टिके हुए थे, लेकिन जब यशस्वी जायसवाल आउट हुए तो फिर क्रीज पर आए शुभमन गिल। उन्होंने तेज खेलने की कोशिश की, वो भी जल्दी आउट हो गए। उसके बाद विराट कोहली आए, विराट कोहली एक शॉट मारते हुए वो भी पवेलियन लौट गए, लेकिन श्रेयस अय्यर और रोहित शर्मा ये मैच जिता कर ले गए और इंडिया ने सात विकेट से ये मैच अपने नाम कर लिया और WORLD RECORD भी बना दिया। तो ये थी आज के मैच की पूरी कहानी। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो या ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके अपना कोई फेवरेट पार्ट या मैच के बारे में या टीम के बारे में ज़रूर कुछ लिखना। मैं कैमरामैन जैद के साथ BILAL AKHTAR, धन्यवाद।